परंप्राओं की बेडियों को अक्सर तोड़ना चाहती हूँ, मगर समाज के आगे खुद को बेबस बाती हूँ हाई फ्रेंड्स, मैं ही जान जिन्दगी के सफर में अपनी नई कहानी के साथ आपका स्वागत करते हूँ आज की कहानी बेस्ट है रीती रिवाज वे कि कैसे हम एक रीतीों में रिवाजों में जगड़े हुए हैं ये कहानी है पांच बंदरों की एक बार कुछ साइंटिस्टों ने पांच बंदरों को इखटा करकी एक जगा बंद कर दिया वहाँ एक सीड़ी लगा दी और उस सीड़ी पर कुछ केले टांग दिये कैले देखके वो जो पांच बंदर थे उनमें से कुछ जो हैं वोपर सीड़ीों पर चड़े जैसे ही सीड़ी पर चड़े कैले तक पहुँचे तेस ठंडे बारिश आने लगी और बंदर घबराके नीचे उतर गए पहले बंदर ने ऐसे करा और जैसे ही वो नीचे उतर के आते बारिश रुख जाती अब दूसरे बंदर ने ट्राई करा वो सीड़ी पे चड़ा जैसे ही केले तक पहुचा खूब तेज बारिश शुरू हो गई और वो भी एकदम ठंडा पानी वो जल्दी से नीचे उतरा और जैसे ही वो नीचे उतरा बारिश रुख गई ऐसे ही करके तीसरे ने भी करा, चौते ने भी करा और पाँचोय ने भी करा वो जैसे सीड़ीों पे चड़ते और केले तक पहुचते साइंटिस्ट बहुत तेज ठंडा पानी छोड़ देते जिससे वो नीचे उतराते अब उन्हें ये समझ में आ गया था कि केले को पाने के लिए जब वो उपर चड़ेंगे सीड़ी तर तो बहुत तेज ठंडा पानी आएगा जिससे वो केला नहीं तोड़ पाएंगे अब साइंटिस्टों ने उन पाचो बंदर में से एक बंदर को बहा निकाल लिया और उसके बदले एक नया बंदर अंदर कर दिया अब नया बंदर को तो ये पता ही नहीं था कि उपर सीड़ीों पे चड़ने पे पानी आता है और केला नहीं तोड़ पाते हैं लेकिन साइंटिस्टों ने क्या करा कि जैसे ही वो बंदर को अंदर डाला गया वैसे ही वो बारिश वाला सिस्टम बंद कर दिया अब वो नया बंदर जैसे ही सीडियों पे उपर चड़ने लगा बाकी के चार बंदरों ने उसे पिटना शुरू कर दिया अब उस बिचारे बंदर को ये समझ में ही नहीं आ रहा था कि ये मुझे मार क्यों रहे हैं उसे लग रहा था कि भाई मैं तो सिर्फ सीड़ी ही चड़ना चार रहा हूँ मुझे मेरी पिटाई क्यों गर रहे हैं लेकिन वो जैसे ही विचारा पिट के चुका फिर उसे लगा कि मैं सीड़ी चड़ूं जैसे ही वो सीड़ी चड़ ता चारो बंदर फिर मारते हैं खैर उसने सीड़ी चड़ना बन कर दिया अब साइंटिस्टों ने फिर एक बंदर और पुराना निकाला और उसके बly एक नया बंदर डाला जैसे इनाया बंदर आया उसको भी यही समझ आया कि उपर सीड़ी चलनी है और केले उतारने और आराम से खाने है लेकिन जो बाकी के बंदर थे उनको ये पता था जो पुराने तीन बंदर थे कि ये जैसे ही सीड़ी चड़ेगा तो ठंडा पानी गिर जाएगा तो ये केले नहीं तोड़ पाएगा और जो नया बंदर था उसको ये पता था कि सीड़ी चड़ने पर पिटाई होती है उस चक्कर में उसने जो दूसरा नया बंदर आया था उसकी भी पिटाई शुरू हो गई वो जैसे ही सीड़ी के पास जाता बाकी के सारे बंदर उसको मारने लगते वो विचारा अब किसी ने भी ये जानने की कोशिश नहीं करी कि वो सीड़ी के पास क्यों नहीं जा सकते अब जब कि बारिश भी बंद हो गई थी लेकिन अब यह रिवाज बन गया था कि सीड़ी के पास नहीं जाना है उराने बंदरों को ये पता था कि उपर चलने पे बारिश होती है और नए बंदरों को ये पता था कि सीड़ी के पास जाने पर पिटाई होती है साइंटिस्टों ने फिर तीसरे बंदर की जगा रिप्लेस करके नया बंदर करा नया बंदर के साथ भी सेम हुआ विचारा जैसी सीड़ी के पास जाता था उसकी बाकी बंदर पिटाई कर देते थे ऐसे करते हुए साइंटिस्टों ने सारे पुराने बंदर को उपर ले लिया और उनके बदले सारे नए बंदर डाल दिये और साथ में बारिज भी बन कर दी लेकिन जितने भी वो बंदर थे उनको ये बता था कि सीड़ी के पास नहीं जाना है वो जैसे ही कोई नया बंदर आता और वो सीड़ी के पास जाने की कोशिश करता पुराने बंदर उसकी पुटाई करना शुरू कर देते और वो विचारे को लगता कि सीड़ी के पास जाने पर पिटाई होती है जबकि उन्हों को ये पता ही नहीं था कि वो पिटाई होती क्यों है पहले पुराने बंदर क्यों मारते थे या क्यों डरते थे उन्हें ये पता ही नहीं था कि उपर जाने पर बारिश हो जाती थी उनको तो जितने नए आती गए बारिश कही उनको ये भी नहीं पता था कि बारिज तो आप रोग दी गई है, खाली हम केला जब चाहेंगे तब उतारेंगे, खाएंगे, आराम से मिल बाटके खा भी सकते हैं, लेकिन उन्हें एक ही रिवाज बन गया था कि सीड़ी तक नहीं जाना है, जाते ही पटाई शुरू हो जाएगी, समझे दोस्तों, कही बार हम ऐसे रिवाजों में जगड़े होते हैं, जो कभी बहुत सालों से उस टाइम के सिचुएशन के हिसाब से बनाई गई होती है, लेकिन क्योंकि वो रिवाज चलता आ रहा है, तो हम उसको तोड़ना भी नहीं चाहते हैं, या फीर हम उसको तोड़ते में डरते हैं, कि हम ल हो गया है जो अब हमारे लिए वो चीज सुटेबल नहीं है आई होप कि आप पिरी बात अच्छे से समझ गये होंगे इसी कहानी के साथ मैं हिजा आप से लेती हूं इजाज़त मिलूंगी अपनी नई कहानी में तब तक आप अपना बहुत खयार लगए और हां जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना लाइक करना शेयर करना मत भूलेगा